बिस्मिल्य रख्मान उपरहीम असलाम अलाइकम आपके साथ मैं डालर और रियारेट शेयर कर रहा हूँ रोज एक वीडियो आपके साथ शेयर करता हूँ रोज आखरी से बात है रेज अपडेट हो रहा है आज डो चलांग लगी है ना डालर की वो आप देखने और एक चीज वीडियो में शुरू के बता हूँ आपको डालर के उपर ही तमाम तर चीज़ें पाकिस्तान की खासकर चल रही है इसके उपर आपको खुब इलम है अच्छा साथी रियाल की अगर आप डालर में कनवर्ट करके देखेंगे ना तो आपको वही रेट दिखाई देगा जो आ पर ही जाता जाएगा सबसे पहले आपको डालर रेट के मतलब बता दूए 182 रुपए 64 पैसे था कल का रेट मैं आपको साथ शेयर किया था आज देख लिए 183 रुपए 48 पैसे हो चुका है यानि का तकरीबन एक रुपए के करीब भाई एक ही दिन में डालर महंगा हुआ ह ठीक है जी एक रुपए तो उसी हिसाब से रियाल के ओपर भी फिर फरक भाई आ रखा है अगर रियाल रेट के एक्सचेंज रेट के मतलब बात करें तो 49 प्लस में जा चुका है यहां पर आपको दिखार हो मैं यानि के आने वाले कुछ दिनों में 50 होने वाला है और फौर में लाते हैं वहां से साथ यान के 5000 आप रियाल लेकर आ जाते हैं यहां पर पाकस्तान में तो अंदाजा कर लिए कि आपको एक रुपए का डिफिनल्टी बात फाइदा होने वाला है आपका 5000 यानि कि अगर वहां पर रेट लग रहा है आपका 48 रुपए 25 पैसे तो यहां पर वही लगए गया 49 रुपए 25 पैसे ठीक है जी स्टी सी पे की बात करें तो 48 रुपए 24 पैसे इनका रेट हो चुका है सबसे हाई रेट भी तक है यही है जी तकरीलर राजी राजी बैंकी बात करें तो 47 रुपए 36 पैसे इनका रेट है लो रेट है जी 10 रेल की फीज है वेस्टन यूनियन की बात करना तो 48 रुपए 53 पैसे इनका रेट हो चुका है 23 रियल इनकी वई फीज है मनी ग्राम 48 रुपए 37 पैसे इस वक्त इनका रेट हो चुका है और 23 रियल ही इनकी फीज है इनका रेट भी अच्छ है टैली मनी एन बी बैंक के 46 रुपए 55 पैसे रेट हो चुका है यूकर लो ही चल रहा है तो ये आज का रेट था जी डालर का जिसमें आपको अपडेट कर दिया